हेलो गाइस, इस वीडियो में हम जानेंगे इंडियन आर्मी के लिए नई भर्ती पोस्ट एक्टिवेट की गई है, जो कि परमानेंट ये जॉब है। टेन प्लस टू टेक्निकल की ये पोस्ट है, टेक्निकल एंट्री स्कीम की। ये जनवरी 2024 की वैकेंसी है। इस आवेदन फॉर्म को आप किस प्रकार से अप्लाई करेंगे, यहाँ पे हम कंप्लीट प्रोसेस जानने वाले हैं। ये भर्ती जो एक्टिवेट किया गया है, बारहवीं के क्वालिफिकेशन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ सब्जेक्ट होनी चाहिए, तभी आप इस भर्ती को अप्लाई कर सकते हैं। कंप्लीट डिटेल्स के लिए आप इस नोटिफिकेशन को रीड आउट कर सकते हैं। इस भर्ती को अप्लाई करने के लिए साढ़े सोलह वर्ष से साढ़े उन्नीस वर्ष की उम्र मांगी गई है। अब जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो इस भर्ती को अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन फॉर्म 1 जून 2023 से आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट 30 जून 2023 है। सो चलिए कैसे आवेदन करना है इसके बारे में हम यहाँ पे डिटेल्स डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपको गाइस गूगल का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, या तो आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। इसके बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है join Indian army dot N I C dot in. यदि आप यहाँ पे ये सर्च नहीं कर पाते हैं तो मैंने ऑलरेडी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन किया है। यदि आप उस लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको एक कैप्चा मिलेगा। ये कैप्चा कोड सभी के लिए अलग अलग शो होगा। जो भी कैप्चा कोड शो होगा वो आपको इस बॉक्स में लिखना है। इसके बाद आपको एंटर वेबसाइट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करेंगे आप वेबसाइट में एंटर हो जाएंगे। इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट है। अब नीचे करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ये नोटिफिकेशन मिल रहा है और इस आवेदन फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ऑफिसर एंट्री या अप्लाई या लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पर ही क्लिक करके आवेदन फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। अब इसके बाद क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से ये पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले गाइस इसमें एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आपने इसमें ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आपको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे अपना यूजर नेम लिखना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा जो होगा इस बॉक्स में लिख के आपको लॉगिन करना पड़ेगा। अब यदि अपना यूजर आईडी या आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ से आप फॉरगेट कर सकते हैं, दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। सो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। यदि जो भी कैंडिडेट वीडियो देखना चाहेंगे तो उसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया है, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। जिनको भी ये समस्या है वो जरूर वीडियो को देख लीजिएगा। फर्स्ट टाइम अप्लाई के लिए यहाँ रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप इसमें फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो आप कभी भी अप्लाई करना चाहेंगे इंडियन आर्मी की कोई भी वैकेंसी तो उसी यूजर नेम या उसी आईडी के द्वारा आपको इसमें लॉगिन करके अप्लाई करना पड़ेगा। आपको फिर से रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। ये इंस्ट्रक्शन आपको मिल जाएगा, इसे आप रीड आउट कर लीजिएगा। ऑलरेडी मैंने इसे पढ़ रखा है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बताई गई है। इसके बाद नीचे करके आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म शो हो जाएगी। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेगा। पहला ऑप्शन मिलेगा आधार नंबर, दूसरा ऑप्शन मिलेगा एनरोलमेंट नंबर, तीसरा ऑप्शन मिलेगा नॉन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। अगर आप नॉन को सिलेक्ट करते हैं तो आप इसमें आवेदन फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो आपको इन दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यदि आप आधार नंबर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आधार नंबर लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट का नाम लिखना है।
जो भी डिटेल्स आप लिखेंगे दसवीं के सर्टिफिकेट में जिस प्रकार से लिखा रहेगा वही डिटेल्स आपको लिखना है। इसके बाद यहाँ पे पिता या गार्जियन का नाम लिखना है, यहाँ पे माता का नाम लिखना है। अपने डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के लिए इस पर आप क्लिक करेंगे, कैलेंडर से होगा, इसमें अपने डेट ऑफ बर्थ को आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिखेंगे, यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखेंगे। इस टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट करना है, इसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है और नीचे आपको कैप्चा मिल जाएगा, आपको इस बॉक्स में लिखना है। इसके बाद यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके मेल आईडी पर एक मैसेज मिल जाएगा, ओटीपी जिसे कहते हैं, वो ओटीपी आपको इस बॉक्स में लिखना है। ओटीपी लिखने के बाद इस बॉक्स में कैप्चा कोड लिखना है और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने आपकी प्रोफाइल डिटेल्स ओपन हो जाएगा। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस आपके फिलअप रहेंगे, बहुत सारे ऑप्शंस आपको फिलअप करने पड़ेंगे। सबसे पहले यहाँ पे अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है, इसके बाद मैरिटल स्टेटस को सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन सिलेक्ट करना है लॉगिन करने के लिए, आईडी पासवर्ड बनाने के लिए। ये क्वेश्चन के जरिए आप अपना पासवर्ड या आप अपना यूजर आईडी नेम कभी भी फॉरगेट कर सकते हैं। जो भी आप क्वेश्चन सिलेक्ट करेंगे उस क्वेश्चन का आंसर आप इसमें लिख सकते हैं, चाहे तो इसमें अपना नाम भी लिख सकते हैं। इसके बाद मैट्रिकुलेशन यानी कि दसवीं की डिटेल्स आपको ऐड करनी है, जिस बोर्ड से आप क्वालिफाइड है वो बोर्ड यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद दसवीं की जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको यहाँ पे लिखना है, प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे लिखनी है। अधिकतम आपकी योग्यता क्या है यानी कि हाईएस्ट क्या क्वालिफिकेशन है यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे। क्वालिफिकेशन पास हो चुके हैं या अपेयर यानी कि अभी आप पढ़ रहे हैं वो आप इसमें सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे पंजीकृत की डेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद गाइस आपका इस साइड में यूजर आईडी नेम जो है आपका ईमेल एड्रेस रहेगा। आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाना है, पासवर्ड अपने मन मुताबिक बनाएंगे। इसमें 8 से 16 कैरेक्टर का पासवर्ड बना सकते हैं, जिसमें upper lower numerical special character सभी आप यूज करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन में जो पासवर्ड लिखेंगे वही सेकंड ऑप्शन में लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड लिखना है और सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव करते हैं आपकी प्रोफाइल कुछ इस प्रकार से आपको दिखाया जाएगा। अभी आपको अपने प्रोफाइल को अपडेट करना है, व्यक्तिगत जानकारी आपको मेंशन करनी है। अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपडेट के बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको फोटो और सिग्नेचर और आपको जानकारी अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। फोटो की जो साइज मांगी गई है 5 से 20 केबी की होनी चाहिए, सिग्नेचर 5 से 10 केबी की होनी चाहिए। जेपीजी फॉर्मेट में ये अपलोड करनी है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे इसे एक्सेप्ट करनी है। आपका ये सारा डिटेल्स ऑलरेडी इसमें सबमिट रहेगा। आपकी हाई स्कूल की भी डिटेल्स यहाँ पे सबमिट रहेगा। इसके बाद नीचे आपको कैप्चा मिल जाता है, इस बॉक्स में आपको लिखना है। कैप्चा कोड लिखने के बाद आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका रिकॉर्ड सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आपकी प्रोफाइल दिखाई जाएगी। इसके बाद कम्युनिकेशन डिटेल्स आपको ऐड करनी है। अपना कंप्लीट एड्रेस आप यहाँ पे क्लिक करके ऐड करेंगे। इसके बाद बगल में आपको एक बॉक्स मिलेगा, उसे भी आपको क्लिक करके एक्सेप्ट करनी है। एक्सेप्ट करते ही आपका सारा एड्रेस इस साइड में भी ऐड हो जाएगा। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये थोड़ा देर सर्च करेगा। इसके बाद ये डाटा आपका सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। यहाँ पे आपको मैसेज भी मिल जाएगा रिकॉर्ड सक्सेसफुल। इसके बाद आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से ये आपके ऑप्शंस दिखाए जाएंगे। नीचे आप करेंगे तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी आपको दिखाई जाएगी कि आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है कि नहीं है। आपको यहाँ अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। TES 10+2 की वैकेंसी के लिए अप्लाई करके दिखा रहे हैं, यस करेंगे। यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपकी बहुत सारी जानकारी ऑटोमेटिक ऐड रहेगा। बहुत सारी जानकारी आपको यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, जैसे आपको नेशनलिटी को ऐड करना है। इसके बाद फोटो और सिग्नेचर आपका यहाँ पे ऐड रहेगा। कम्युनिकेशन डिटेल्स को यहाँ पे चेक करना है और उसके बाद यहाँ पे अपने कम्युनिकेशन डिटेल्स को ऐड कर लेना है। इसके बाद आपको नीचे करना है, सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये डाटा आपका सेव हो जाएगा। यहाँ पे आपको qualification physics, chemistry, math subject की डिटेल्स यहाँ पे ऐड करनी है। टोटल 100 में से आप कितना पाए हैं वो यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। इसके बाद 12वीं की क्वालिफिकेशन की डिटेल्स यहाँ पे आपको ऐड करनी है। आप किस बोर्ड से पास हुए हैं और आपका क्वालिफिकेशन किस स्टेट से है, कहाँ से आप ये क्वालिफिकेशन किए, किस स्कूल से, ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। क्वालिफिकेशन लिखने के बाद आपको नीचे करना है। यदि आपके पास एनडीए की कोर्स है तो आपको यहाँ पे यस करना पड़ेगा और आपको सभी जानकारी मेंशन करनी पड़ेगी। यदि आपके पास एनडीए का कोर्स नहीं है तो इसे आप नो कर लेंगे। इसके बाद आपको नीचे करना है। आपके पास बीटेक की डिग्री है तो यहाँ पे अपना डिटेल्स मेंशन करेंगे। 2023 की ये मांगी गई है। यदि आपके पास नहीं है तो इसे आप खाली छोड़ेंगे। इसके बाद आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। अपने डिटेल्स एसएसबी को यहाँ पे मेंशन करेंगे। यहाँ पे आपको यस करना है और उसके बाद एसएसबी की एंट्री और यहाँ पे ईयर, मंथ, लोकेशन, रिजल्ट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। जिनके पास एसएसबी नहीं है वो नो सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपकी जो फॉर्म है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। इसके बाद अपने आवेदन फॉर्म की प्रिंट आउट ले सकते हैं या तो आप पीडीएफ में इसे सेव करके रख सकते हैं। इसकी आवेदन फी पेमेंट नहीं करनी है। यहाँ तक अगर आप फॉर्म अप्लाई कर लेते हैं तो आपकी फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगी।